नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम johnson metheny टेस्ट को बहुत ही अच्छे से यहाँ पर देखने वाले हैं और इस टेस्ट को हम इमेजेस और वीडियोस के माध्यम से यहाँ पर देखेंगे तो बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा और साथ ही यार कैसे आपको इसको एग्जाम में लिखना है उन स्टेप्स को भी यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये जो वीडियो है बहुत ही कमाल का रहेगा और आपके सभी कंसेप्ट को क्लियर कर देगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो आइए अब हम देखते हैं Johnson Metheny test of motor education. तो ये एक रिवाइज्ड वर्जन है, पहले इसको डिज़ाइन किया गया था 1932 में और इसका पर्पस था न्यूरोमस्कुलर स्किल्स को देखना। न्यूरोमस्कुलर मतलब होता है कि क्या आपका नर्वस सिस्टम आपकी मसल्स को प्रॉपरली कंट्रोल कर पा रहा है फिर नहीं। इसमें 10 आइटम्स थे, लेकिन फिर इसको रिवाइज किया गया और थोड़ा सा और इसको कॉम्प्रिहेंसिव बनाया गया। 1938 में मैथनी नाम के एक व्यक्ति ने इस टेस्ट में से 6 आइटम्स को एलिमिनेट कर दिया। पहले 10 थे, 6 एलिमिनेट हो गए, अब कितने बचे? सिर्फ 4 आइटम्स यहाँ पर बचे। और ये जो 4 आइटम्स हैं इनको हम 4 मोटर स्टंट्स बोलते हैं और इन मोटर स्टंट्स को परफॉर्म करके किसी भी व्यक्ति की मोटर स्किल्स की हो, मतलब उसकी मसल्स का मूवमेंट कैसा है, उसके जो बॉडी पार्ट्स है उनका मूवमेंट कैसा है, उनको पता लगाया जाता है। तो क्या है 4 मोटर स्टंट्स? पहला है Front Roll, फिर है back roll, jumping half turn और Jumping full-turn, जिसमें से 3 जो एलिमेंट्स हैं वो गर्ल्स के हैं और 4 के 4 एलिमेंट्स जो हैं वो बॉयज़ के हैं। मतलब बॉयज़ को तो सारे परफॉर्म करने हैं, गर्ल्स को ये Jumping full-turn नहीं परफॉर्म करना रहता है। तो देख लेते हैं कि क्या क्या है और उसके पहले टेस्ट एरिया कैसे डिज़ाइन होता है ये समझ में आ गया तो आपको 50% टेस्ट समझ में आ जाएगा। तो टेस्ट एरिया कुछ ऐसा है, देखो इस तरह का आपने देखा होगा एक योगा मैट रहती है, तो इसी तरह की एक मैट रहती है और ये टोटल 15 फीट की रहती है। तो देखो यहाँ पर नीचे मैंने मेंशन कर रखा है 15 फीट। अब इस मैट को आपको दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, 7.5 फीट 7.5 फीट, है ना। जहाँ पर अगर एक वो लगा है ऊपर तो इसका मतलब है कि फीट, दो लगे हैं इसका मतलब है इंच। जैसे यहाँ पर 18 में आपको दो दिखेंगे तो 18 इंच। तो सबसे पहले एक मैट ले ली, 15 फीट टोटल लेंथ है, दो पार्ट्स में उसको डिवाइड कर दिया। देन इस पूरी मैट को हमें 10 पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो अगर आप ये जो कॉलम्स गिनोगे तो 10 आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। तो 10 कॉलम्स में हमने इसको डिवाइड कर दिया और हर एक कॉलम की लेंथ कितनी है तो वो है 18 इंचेस। यहाँ तक उम्मीद समझ में आ गया होगा। फिर देखो बीच में लाइंस हो रही है, एक है थोड़ी डार्क लाइन और एक है थोड़ी सी लाइट लाइन। जो डार्क लाइन है इसकी मोटाई कितनी रहेगी, इसकी मोटाई रहेगी 3 इंच, और जबकि ये जो लाइट वाली लाइन है इसकी मोटाई रहेगी थ्री बाय फोर इंचेस, मतलब 1 इंच से भी कम।
फिर आगे हम चलें तो बीच में यहाँ पर एक सेंटर लाइन आपको देखने को मिलेगी और ये जो सेंटर लाइन है है ना, मतलब ये जो बीच वाली लाइन है ये भी कितना है, three by four inches wide है। तो इस प्रकार से ये मैट बनती है। तो एग्जाम में अगर ये मैथनी टेस्ट आता है तो पाँच नंबर में आएगा, उसमें आपको शॉर्ट में इस टेस्ट एरिया के बारे में लिखना पड़ेगा, है ना। सीधा लिखना कि 1938 में टेस्ट डिज़ाइन किया गया, चार इसमें एलिमेंट है, चार कौन कौन से एलिमेंट है वो लिखा, कौन से गर्ल्स हैं कौन से बॉयज़ हैं ना, बॉयज़ तो सारे ही हैं, एक जो गर्ल का नहीं है वो लिख देना। टेस्ट एरिया इस तरह का बना के यहाँ तक लिखना है। अब आगे बढ़ते हैं, इन चार एलिमेंट्स को हम देख लेते हैं। Front Roll है ना, Front Roll मतलब देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस तरह से गुलामटी खानी है, है ना, जिसको हम आम भाषा में बोलते हैं गुलाटी, तो गुलाटी आपको खाना है। तो कैसे खाना है देखो यहाँ पर मैंने अच्छे से आपको समझा रखा है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कहाँ, बिल्कुल ही इस एंड पॉइंट से, ये टेस्ट एरिया के एंड पॉइंट से हम स्टार्ट करेंगे। पहला Roll हम मारेंगे और जो पहला Roll रहेगा है ना, वो इस तरह से मैंने आपको यहाँ पर शो कर रखा है, ये रहेगा बिल्कुल हाफ लाइन, साढ़े सात फीट तक का आपको पहला गुलाटी खानी है, है ना। देन उसके बाद जो आपकी दूसरी गुलाटी रहेगी वो हाफ से फुल तक, है ना, मतलब यहाँ यहाँ से आप खाएंगे और पूरा गुलाटी खा के एकदम लास्ट तक पहुंच जाएंगे। तो यही यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि आपको मिडिल डिविजनिंग लाइन को तो इग्नोर करना है और स्टार्ट करना है परफॉर्म करना स्टार्टिंग से ही, है ना, स्टार्टिंग ऑफ द मैट से। साढ़े सात फीट की आपको एक गुलाटी मारनी है, Roll करना है अपने आप को, और Front Roll है तो मतलब सिर के बल से आपको Roll करना है, है ना। और पहला Roll आपने किया, बिल्कुल इस लाइन पे आपको रुकना है। फिर सेकंड Roll, ये जो मिड वाली लाइन है यहाँ से लेकर लास्ट तक करना है। स्कोरिंग कैसे होगी, अगर आप करेक्ट Roll करते हो तो पहला Roll करोगे पाँच मार्क्स आपको मिल जाएंगे, पाँच पॉइंट। दूसरा Roll करोगे तो आपको दस, मतलब पूरे पाँच और पाँच दस पॉइंट मिल जाएंगे। तो मैक्सिमम इस टेस्ट से आप दस पॉइंट ले सकते हो। अब मार्क्स डिडक्ट कैसे होंगे, दो पॉइंट्स डिडक्ट होंगे for over reaching the side line. अगर जो साइड वाली लाइन से है ना, ये आपको जो दिख रही है लेफ्ट और राइट में, इसको अगर आप क्या करते हो, ओवर रीच करते हो, मतलब गुलामटी खाते हुए मैट से ही बाहर चल जाते हो, तो आपको दो पॉइंट्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे। एक पॉइंट डिडक्ट होगा for over reaching the end limit, जो लास्ट की लिमिट है उसको ओवर रीच कर देते हो आप, है ना, उससे आगे बढ़ जाते हो तो भी आपका एक पॉइंट डिडक्ट हो जाएगा। और पूरे के पूरे पांच पॉइंट डिडक्ट हो जाएंगे अगर आप Roll ही सही से नहीं मार पाए तो, है ना। तो ये स्कोरिंग बेसिक है। एक बार ये जो टेस्ट एरिया है इसको बना के देख लोगे, इस पे इस तरह से जो मैंने बना रखा है इस, इस तरह से बना के देख लोगे, याद हो जाएगा। देन उसके बाद नेक्स्ट आता है बैक Roll. बैक Roll बिल्कुल सेम है, है ना, एग्जाम में भी इसको बार बार मत लिखना। बैक Roll में क्या होता है, देखो यहाँ पर इमेज देखो आप, बस इमेज देखोगे तो इसमें क्या है, उल्टी गुलामटी अब अब की बार आपको खानी है। पहले फ्रंट से खा रहे थे, अब बैक के बल खाना है। तो बैक के बल आपको सेम स्टेप्स करनी है कि साढ़े सात फीट तक पहुंचना है, फिर साढ़े सात फीट से वापस करना है, है ना। इसकी भी स्कोरिंग सेम है कि बाहर जाओगे मार्क्स डिडक्ट होंगे, एंड लाइन को ब्रीच करोगे डिडक्ट होंगे, गुलामटी नहीं खा पाए तो पाँच मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, और अगर एकदम सही सही आपने कर लिया तो पाँच और पाँच दस पॉइंट्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे।
देन इसके बाद आगे क्या है, JumpingHalf-Turn. तो इसको थोड़ा सा समझना है आपको। JumpingHalf-Turn को देखो आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, तो JumpingHalf-Turn यहाँ पर एक मैंने जो रेड लाइन बना रखी है यहाँ से आपको स्टार्ट करना है, है ना। ये अपनी कौन सी लाइन है, थ्री इंच वाली लाइन है, जो मोटी वाली लाइन है वहाँ से स्टार्ट करना है। अब इसमें क्या करना है, आपको जंप करना है और आधा घूमना है। देखो यहाँ पर ये जो लड़का खड़ा हुआ है ये जंप करेगा, जैसे अभी ये फ्रंट फेसिंग है तो जंप करते ये घूमेगा और बैक फेसिंग हो जाएगा, है ना। फिर अपने को इसका बैक दिखेगा। तो कहाँ से कहाँ, इस लाइन से इस लाइन तक, तो ये वाली पहली लाइन इस लाइन से इस लाइन तक ये जंप करेगा। सेकेंड बार वापस से, है ना, वापस से जंप करना है और अब की बार दूसरी साइड फेस करना है। जैसे पिछली बार बैक फेस कर रहा था, अब फ्रंट फेस वो करने लग जाएगा। तो ये दूसरा जंप यहाँ तक आएगा, फिर तीसरा जंप और चौथा जंप, इस तरह से उसको चार जंप मारना है। तो देखो यहाँ पर स्कोरिंग कैसे होती है वो देख लेते हैं। तो perfect execution of four jump is worth ten points. अगर चार ही जंप आपने परफेक्ट कर दिए तो दस पॉइंट मिल जाएंगे। दो पॉइंट डिडक्ट होंगे अगर आपने रॉन्ग जंप मारा। And when the subject either does not land with both the feets on the third line और टर्न्स द रॉन्ग वे, है ना। तो दो पॉइंट्स कैसे आपके कटेंगे। पहली बात तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने यहाँ से जंप मारा, जंप मार के आप इस लाइन तक नहीं पहुंच पाए, या तो इससे आगे बढ़ गए पीछे रह गए, तो दो पॉइंट कट जाएंगे। या फिर हो सकता है कि आपने पहला जंप तो कैसे मारा, लेफ्ट साइड मारा और दूसरा जंप भी लेफ्ट साइड ही मार दिया, तो फिर क्या होगा, वापस आपके पॉइंट कट जाएंगे। एक बार लेफ्ट जंप मारना है तो एक बार राइट जंप मारना है, ठीक है। तो ये होता है अपने पास jumping half turn, same to same steps अपने को लिखनी है। लास्ट है Jumping full-turn, इसको सिर्फ और सिर्फ बॉयज परफॉर्म करेंगे, गर्ल्स इसको परफॉर्म करेंगी नहीं। देन इसको देखो कैसे स्टार्ट करना है, यहाँ पर मैंने बना रखा है। तो बिल्कुल एंड वाली लाइन पे आपको आना है, है ना। यहाँ से जंप करना है और आपको जंप ऐसा करना है कि ये वाला पूरा आपको कूदना है और कूद के सेकंड वाले ब्लॉक्स में आपके पाँव जाने चाहिए, है ना। पहले कहाँ पे जा रहे थे, हाफ टर्न जब हम कर रहे थे तो लाइन पे आपके पाँव जा रहे थे। अब की बार देखो एक पाँव ऊपर वाली साइड और एक पैर नीचे वाली साइड, इसीलिए हमने इसको बीच से दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। ऊपर तीन में तो ज़्यादा इस वाली लाइन का महत्व नहीं था, लेकिन इस वाले जो Jumping full-turn है इसमें ये बीच वाली लाइन का भी महत्व है। तो आपका एक पैर तो लैंड होगा ऊपर वाले बॉक्स में, एक पैर लैंड होगा नीचे वाले बॉक्स में, और पूरा टर्न करना है, बिल्कुल 360 डिग्री टर्न करके आपको यहाँ पर आना है। फिर वापस से सेम जंप करेंगे, है ना, बीच का एक ये छूट जाएगा और आप सीधा जंप करेंगे जे टू जहां पर लिखा हुआ है, वापस वही होगा, एक पैर इस वाले में, एक पैर नीचे वाले बॉक्स में। फिर ये बीच वाला एक और पूरी लाइन छोड़ के जे थ्री जहां लिखा है वहां पर जंप करेंगे, जे फोर और जे फाइव। तो इस तरह से आपको पांच जंप इसमें मारने हैं। पांचों जंप मार दिए भाई साहब परफेक्टली तो दस पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। दो पॉइंट डिडक्ट होंगे अगर आपका subject fails to keep balance. अब यहाँ पर बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, अगर बैलेंस नहीं बन पाया किसी भी जंप में तो दो पॉइंट आपके डिडक्ट हो जाएंगे।
एंड टर्न्स टू फार, है ना, हो सकता है कि भाई साहब वो ब्लॉक्स में लैंड ना कर पाए, कहीं और लैंड कर दे, है ना, तो अगर लैंडिंग गलत हो गई तो भी दो मार्क्स कट जाएंगे। और ओवर स्टेप्स द स्क्वायर, तो स्क्वायर्स की जगह लाइन पर लैंड कर देगा तो भी दो मार्क्स कटेंगे। तो इस तरह से आपका Jumping full-turn यहाँ पर परफॉर्म किया जाता है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो, तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।